इस वीडियो में आपको बताऊंगा, अगर आप भी अपनी Gmail आईडी को साइन इन नहीं कर पा रहे हैं तो इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करेंगे, इसी के बारे में आपको बताएंगे। तो इसके बहुत सारे रीज़न होते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आप अपने पासवर्ड को भूल जाते हैं और उतने समय आप अपनी Gmail आईडी को गलती से साइन आउट कर देते हैं। तो होता क्या है, जो आपका Gmail आईडी होती है उसको आप उतने समय फॉरगेट करना चाहते हैं तो वो आपका फॉरगेट भी नहीं होता है। मतलब जो आपका otp मांगता है वो भी बराबर मांगता है, जो recovery ईमेल है उसका भी otp आप देते हैं, दोनों का otp देने के बावजूद भी आपकी Gmail आईडी है जो कि साइन इन नहीं होती है। कई बार ऐसा होता है कि आप पासवर्ड भूल चुके हैं और आप बार बार उसी पासवर्ड को ट्राई कर रहे हैं कि ये नहीं ये था, ये नहीं ये था, तो उतने समय भी आपका इनवैलिड क्लिक के मारे आपका जो अकाउंट है कुछ समय के लिए डिसेबल कर दिया जाता है, जब तक आप उसके लिए अपील ना करें। या फिर ऐसा होता है कि आप अपने फ़ोन को हार्डवेयर रीसेट कर देते हैं और आपको अपनी Gmail आईडी का पासवर्ड नहीं पता होता है। काफ़ी सारे रीज़न होते हैं, तो इसको हम ठीक कैसे करेंगे इस बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल पे आना होगा। गूगल पे आने के बाद डिसेबल google account लिखना होगा। जैसे ही आप डिसेबल google account लिखते हैं तो यहाँ पर आपको देखिए काफ़ी सारे ऑप्शन दिखेंगे। तो यहाँ पर आपको डिलीट अकाउंट दिखता है, इसके ऊपर आपको गलती से भी नहीं जाना, आपका अकाउंट डिलीट हो सकता है। यहाँ पर आपको लिखना है, देखिए ये आपको दिखा रहा है your account is disable, Google google account help, Google support. तो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन खुलेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप आपके सामने इस तरह के ऑप्शन खुल रहे हैं, योर अकाउंट इज डिसेबल। तो, तो ही यहाँ पर आपको छेड़खान करनी है। अगर आपके में यहाँ पर कुछ और लिखा आ रहा है तो आपको यहाँ पर बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है। आपके अकाउंट में कुछ और भी प्रॉब्लम हो सकती है जो अभी आप यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप नीचे आएंगे, देखिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखते हैं। तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर करना क्या है, सबसे पहले ऊपर आना होगा और यहाँ पर देखिए आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिख जाते हैं। तो यहाँ पर आपको इसी बीच में एक ऑप्शन दिखेगा, एक देखिए यहाँ पर फिल फॉर्म का दिखेगा जो कि आपको नीचे आएंगे थोड़ा सा। तो यहाँ पर थोड़ा सा और नीचे आएंगे, यहाँ पर देखिए ये वाला ऑप्शन है, ये वाला फिल आउट दिस फॉर्म। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज खुलेगा। तो यहाँ पर हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं और यहाँ पर देखिए हमारे सामने काफ़ी सारे ऑप्शन खुल चुके हैं। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एस एंड नो। तो यहाँ पर आपको एस कर देना है, नो नहीं करना है। कई लोग यहाँ पर नो कर देते हैं। तो नो करने, यहाँ पर एस करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी वो Gmail आईडी डालनी है जिसको आप साइन इन नहीं कर पा रहे हैं, और नीचे आपको वो Gmail आईडी डालनी है जो आपके पास अभी मौजूद है, क्योंकि इस पे आपको यूट्यूब एक दो दिन के अंदर कांटेक्ट करेगा, उसी में आपको पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको recovery Gmail आईडी है जो कि आपको नीचे वाले में डालना नहीं भूलना है।
और यहाँ पर आपका और नीचे फिर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक बॉक्स और मिलेगा जो कि आपको ध्यान से देखना है, इसमें क्या फिल करना है। अगर आपको नहीं पता है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाएंगे, वहाँ पर आपको मिल जाएगा। वो चीज़ आप सेम के सेम फिल कर सकते हैं, नहीं तो आप कर क्या सकते हैं, यहाँ पर अपने हिसाब से कुछ भी बता सकते हैं जो भी आपके साथ प्रॉब्लम हुई है। जो आपके साथ प्रॉब्लम हुई है उसी को सेम बताएं। जैसे कि अगर आपने फ़ोन को रिसेट किया और आप पासवर्ड भूल गए तो उस समय बोल सकते हैं कि हाँ मैंने फ़ोन को रिसेट किया और मैं पासवर्ड याद नहीं रहा, मैं फॉरगेट करने की कोशिश की है, और वो चीज़ आप अपने भाषा में से इनको समझा सकते हैं, ठीक है, ताकि ये लोग समझ पाएँ। और तो ये भी लिख सकते हैं जो मैंने आपको नीचे कमेंट बॉक्स में डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो उसे यहाँ पर आप फिल कर देंगे और सबमिट पे क्लिक करेंगे। जो आपका अकाउंट है यहाँ पर तीन से चार दिन के अंदर आपके पास आ जाएगा। और वहाँ पर आपको जब तक मेल नहीं आता है तब तक आपको वेट करना है, और जैसे ही मेल आ जाता है आपको बार बार परेशान नहीं करना है, बार बार मेल करके तो मेल आ जाता है, उसके बाद आप अपना पासवर्ड बड़ी आसानी से चेंज कर पाएंगे। Thanks for watching this video. अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए, आज़ाद कुशवाहा पाँच सौ चौबीस।